हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी का फिर से स्वागत है यार Ark mobile के एक और नए एपिसोड में। और गाइस यार आज का ये वाला एपिसोड जो है सबसे बढ़िया होने वाला है, क्योंकि भाई मैं जो है आपको दो से तीन चीज़ें जो है दिखाने वाला हूँ, जो कि भाई मैंने फर्स्ट टाइम की है। मतलब मैं इतने टाइम से आर्क खेल रहा हूँ, बट मैंने वो चीज़ें कभी ट्राई नहीं की थी और वो चीज़ें वही मैं आपको बता दूँगा। शायद से आपको झलक दिख गई होगी, क्योंकि भाई मेरे को तो दिख गई है यहाँ से, नहीं दिखी तो भाई मैं आपको ज़रूर से दिखा दूंगा अभी। तो पहले भाई एक चीज़ मैं दिखा देता हूँ आपको। मैंने जो है यहाँ पे एक ये रिवाइवलिंग प्लेटफॉर्म बनाया है वहाँ पे, और ये देखो एक रूम सा बना दिया है जिसके अंदर मैं रिवाइव कर सकता हूँ किसी भी डायनो को। और मैंने भाई ये जो मैंने आपको बताया था भाई पिछले एपिसोड में ब्रोंटो को टेम करते टाइम भाई हमें एक ये 260 लेवल का शायद से था, ये थेरी मिला था, जिसे भाई मैंने यहाँ पे रिवाइव करके और वापस से जो है टेम कर लिया है। और अभी जो है इनकी ब्रीडिंग जो है अभी मैंने स्टार्ट नहीं की है, इनकी ब्रीडिंग भाई बाद में जो है मैं स्टार्ट करने वाला हूँ। और जो हाँ भाई एक और चीज़ जो मेरे को बतानी थी वो है, हमने एक Quetzal का जो है ये आर्टिफैक्ट ले लिया है। और आज के इस वाले एपिसोड में मतलब आर्टिफैक्ट नहीं, मतलब ये क्या कहते हैं भाई इसे, आर्टिफैक्ट ही है भाई, ओके। आ, तो इम्प्लांट है, हाँ भाई इम्प्लांट है, सॉरी मैं भूल जाता हूँ। हाँ तो हमने Quetzal का इम्प्लांट ले लिया है, जितने भाई हाई लेवल का मिला भाई उसको भाई किल करके मैंने ले लिया है, क्योंकि उसको यार हवा में टेम करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, तो भाई उसको हम रिवाइव करके टेम करने वाले हैं। बट उससे पहले जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, क्या भाई आप लोग तैयार हो उसे देखने के लिए? भाई मैं उस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। और मैंने एक नहीं भाई वो दो दो तीन तीन चीज़ें निकाल रखी है भाई। वो वो है भाई हमारे colour mutation. आपको भाई ये लग रहा होगा भाई ये तीनों में तो colour mutation है ही नहीं,
चूतिया बनाया तुमको।
तो भाई एक तो आपका दिख रहा होगा, ये अभी भाई मैंने थोड़ी देर पहले ही निकाला है, इसलिए अभी ये छोटा सा बेबी है। बट दो मैं आपको और दिखा देता हूँ। ये रहे भाई हमारे पास दो और colour mutations. और आपको अगर इन पे वीडियो चाहिए तो भाई ज़रूर से बता देना, बहुत ज़्यादा इजी है यार इनको निकालना। बस आपको थोड़े बहुत एम्बर्स जो है चाहिए होते हैं, बड़ा करने के लिए एम्बर्स नहीं चाहिए, बस आपको फेरामोन के लिए जो है एम्बर्स चाहिए होते हैं। और उसके अलावा भाई बहुत ज़्यादा इजी है यार। ये देखो भाई ब्लडी रेड कलर में भाई एक हमारा आरजी निकल के आया है, और एक आया है भाई लाइम ग्रीन कलर का, जो कि ये रहा भाई यहाँ पे। इसके भाई ये फुट और ये भाई इसका क्राउन जो है लाइम ग्रीन कलर का है, जो कि भाई मैंने रख लिया है। कई सारे डायनोज जो आए थे, वैसे एक डार्क ब्लू कलर का आया था जो कि मुझे पसंद नहीं आया, तो उसको भाई वापस से ब्रीड करवाया मैंने। और एक ये निकला है भाई थोड़ा सा लाइट ब्लू कलर में, वो थोड़ा ज़्यादा डार्क था, तो भाई एक ये निकाला है मैंने यहाँ पे। और भाई इसको भी जो है हम इन्हीं के साथ रखने वाले हैं। और ये हमारा मेल है, ये फीमेल है, और वो नया बेबी निकला है वो भी फीमेल है। बट मेरे को एक चीज़ करनी है भाई, इस वाली देखो फीमेल को रखने वाले हैं और इस वाले मेल को भी रखने वाले हैं, क्योंकि भाई मैं इतने टाइम से ब्रीडिंग करवा रहा हूँ हमारे इस वाले आरजी के साथ में, जो कि भाई बहुत ज़्यादा हाई लेवल का आरजी है। मैं क्रॉस ब्रीडिंग करवा रहा था, लो लेवल की फीमेल थी और हाई लेवल का हमारा मेल था, तो उससे भाई मैं क्रॉस ब्रीडिंग करवा रहा था। तो उस टाइम पे भाई मेरे को इतना कुछ ज़्यादा मिला नहीं अच्छा, बट उसके बाद में भाई मेरे को एक अच्छे लेवल की फीमेल्स जो है मिल गई, तो उन्हें मैंने बड़ा किया और जो है उनके बाद में जो है ब्रीडिंग करवाई, तो भाई मेरे को अच्छे अच्छे जो है म्यूटेशन मिलने लग गए। ये देखो भाई आपके सामने है भाई, ये रहे म्यूटेशंस, और एक ये है जो कि मेल है, जो कि मेरे को नहीं चाहिए भाई, तो इसको भाई किल करेंगे। और यहाँ पे हमारे डायर बियर मतलब डायर वुल्फ से इसको जो है भाई ख़त्म करवा देंगे पूरा, क्योंकि हमें भाई थोड़े से वो मिल जाएंगे इससे प्राइम मीट। ओके, तो 62 प्राइम मीट मिल गया भाई, बहुत ज़्यादा प्राइम मीट हो चुका है हमारे पास। और ये प्राइम मीट हम जो है Quetzal को देने वाले हैं, तो इसको भाई लेकर के चलते हैं हमारे Quetzal के वहाँ पे। पहले भाई मेरे को एक काम करने दो, जितना भी ये प्राइम मीट आया है ना भाई, इसको मैं जो है अभी फ्रीज़र में रखने वाला हूँ। इसमें ये जो भी है भाई फ्रीज़र तो अभी ऑन नहीं कर रखा मैंने, तो इसमें जो है रखने वाले हैं। अबे आ जा यार। ओके, यहाँ पे इसमें रख देते हैं अभी के लिए, क्योंकि यार ये स्पॉइल नहीं होना चाहिए ना। ओके, इसमें आधा आ गया है, इसमें आधा डाल देते हैं भाई। ओके, और अभी जो है हमें हमारे आरजी को मतलब ओ सॉरी Quetzal को भाई रिसरेक्ट करना है, और एक बेड भी लेकर के जाना है भाई वहाँ पे, क्योंकि अभी नाइट हो चुकी है, तो भाई ये सही टाइम है भाई उसको रिसरेक्ट करने का। और मेरे पास एम्बर्स भी है यार, एम्बर फार्म करने में ना बहुत ज़्यादा टाइम लग गया इस बार मेरे को, क्योंकि यार मैं खेल नहीं पा रहा था गेम इतना, तो इस वजह से भाई थोड़ा सा टाइम लग गया मेरे को एम्बर फार्मिंग में। बट अब जो है मैं एम्बर फटाफट फार्म कर लूँगा। और ब्रीडिंग की वीडियो चाहिए तो भाई ज़रूर से कमेंट कर देना। ओके, और यहाँ पे भाई यहाँ से ये लो भाई हमारे colour mutation जो है हम सभी डायनोज के निकालेंगे, जो भी खतरनाक डायनोज है, जैसे हमारा आरजी हो गया, हमारा फ्लायर है वो, और थेरिजिनोसोरस, और इनके भी भाई निकालेंगे। और अभी हमें क्या करना था भाई, और सारे सामान ले लिए क्या हमने? ओके, नहीं लिए भाई अभी तक। हमें चाहिए होंगे डार्ट्स, जो कि हाँ, यहाँ पे पड़े होंगे भाई मेरे पास अभी, देखता हूँ। ये रहे भाई थर्टी डार्ट्स है, और यहाँ पे मेरी वो भी होगी गन, गन कहाँ पे है भाई मेरी? ये गन कहाँ गई? गन शायद से भाई मैंने इसमें रख दी। हाँ भाई ये रही गन। और बुलेट्स वगैरह देखो भाई, मैंने आर्मर भी एक अच्छा सा बना के रखा हुआ है एक्स्ट्रा में, और बुलेट्स वगैरह और ये सब। और हाँ भाई मैंने एक वो भी डंजन भी कंप्लीट किया था, तो उससे भाई मेरे को ईरी एलिमेंट्स मिल गए। उसके बाद में भाई मैंने जो है यहाँ पे हमारे थोड़े से जो डायनोज थे जो एक्स्ट्रा थे, जैसे इक्वस हो गया, गैलीमेमस हो गया और हमारे रैप्टर्स, तो इनको भाई मैंने जो है क्रॉनिकल करके रखा हुआ है अभी के लिए। अगर यूज़ होगा तो भाई बाद में जो है रिसरेक्ट कर लेंगे इनको, ज़्यादा एम्बर्स नहीं लगते। और ये देखो ट्रॉफी वगैरह भी मिली है हमें वहीं से, बट हमें एक सूथिंग बाम लेनी है।
एक ही लेनी है भाई, इतनी सारी जो है मैंने फार्म करके रखी हुई ना। और यार वो कहाँ गए? ओके ये रहे ना भाई टॉक्सिकेंट एरो, बस इतने सामान लेने थे भाई हमको। अभी चलते हैं भाई हमारे रिसरेक्ट पॉइंट पर, जो कि भाई बहुत ज़्यादा क्लोज में है। अबे भाई गलत जा रहा हूँ भाई मैं, यहाँ पे जाना है मेरे को। एक तो भाई नाइट में जो है दिखाई भी नहीं देता ना भाई कहाँ पे जाना है। और यहाँ पे आ चुके हैं हम हमारे रिसरेक्ट पॉइंट पर। अभी भाई इसको रिसरेक्ट करते हैं, बट यार यहाँ पे एक छोटा सा छेद रह गया है और ये जो है फिलअप नहीं हो रहा, पता नहीं क्यों। और अभी जो है मैं इसको रिसरेक्ट कर रहा हूँ, देखते हैं भाई हो पाता है या नहीं। अभी रिसरेक्ट तो कर दिया है भाई मैंने इसको, देखते हैं भाई गेट बंद कर देता हूँ एक बार मैं। और ये अंदर ही रिसरेक्ट हो तो भाई बहुत बढ़िया होगा। ओके भाई ये अंदर ही रिसरेक्ट हुआ है, तो अभी हमारा लगाना है हमको यहाँ पे बेड। ये लो भाई यहाँ पे लगा करके और स्लिप कर लेते हैं। ये, ये लो भाई। अबे यार फूड और वाटर बहुत ज़्यादा कम हो चुका है हमारा, तो पहले भाई वो भी कंज्यूम करना पड़ेगा। ओके भाई पहले फूड और वाटर जो है कम हो चुका है तो वो कंज्यूम कर लेते हैं। फूड ये रहा, फूड बहुत सारा चाहिए हमको। ओके काम हो गया है भाई हमारा, तो अब जो है इसे नॉक करना स्टार्ट करते हैं हमारे Quetzal को। और यहाँ पे हमको इसमें लगाने हैं ये डार्ट्स, और इसको अभी के लिए टेम्परेरी यहाँ पे रख लेते हैं। और अब भाई हमारे Quetzal को नॉक करना स्टार्ट करते हैं। वैसे इसका लेवल मैं आपको दिखा देता हूँ, 220 लेवल का है और मेल है भाई ये। मेरे को फीमेल मिली थी भाई 270 की, बट वो पता नहीं कहाँ चली गई। जैसे मैं बेस पर क्या आकर के वापस गया ना तो वो भाई गायब ही हो गई, पता नहीं कहाँ चली गई भाई, मिली नहीं भाई उसके बाद में मेरे को। और भाई इसको बहुत ज़्यादा डैमेज लग रहा है यार, इससे डार्ट से मारने दो यार, बहुत ज़्यादा डैमेज लग रहा है भाई इससे, एरोज से। ओके यहाँ पे भाई इसको डार्ट से ही मारते हैं। और पैसिव करके रखता हूँ ना यार मैं डायनोज को भाई। एक सेकंड भाई मैं पैसिव कर देता हूँ, कहीं पे भाई इस पर हमला करने लग जाएंगे वो। ओके भाई साहब ये हो चुका है नॉक भाई, इतना जल्दी नॉक हो गया भाई ये पता नहीं भाई। और यहाँ पे दे देते हैं इसको ये सूदिंग बाम। एक सेकंड भाई वो मैं लिख करके ही नहीं आया यार हमारे प्राइमेट्स, तो प्राइमेट भी तो लेकर के आने थे भाई हमको। एक सेकंड रुको, प्राइमेट लेकर के आते हैं यहाँ से। प्राइमेट्स, प्राइमेट्स यहाँ पे मिल जाएंगे हमें प्राइमेट्स। और ये यहाँ पे है भाई, अभी तक स्पॉइल नहीं हुए तो ये अच्छी बात है, इतने से काम हो जाएगा शायद से। और Quetzal को भाई मैं कीबल वगैरह नहीं दे रहा हूँ अभी, कीबल वगैरह मैं बचा के रखा हुआ हूँ हमारे ग्रिफिन के लिए। मतलब कीबल नहीं बचा रखे मैंने, वो जो है उसके अंदर भाई हमारे शेफ स्टेशन में जो भी चीज़ होती है वो बचा के रखी हुई है, तो वो काम में आएगी भाई हमारे बाद में। ओके भाई फटाफट फटाफट भाई हमारा Quetzal जो है टेम हो रहा है। ओके भाई इसकी सैडल लाना तो मैं भूल ही गया, एक सेकंड भाई ये टेम हो जाएगा यहाँ पे वैसे भी। ए, देखो भाई ये फटाफट से ये लो भाई टेम हो चुका है हमारा Quetzal। इसको स्टॉप कर देते हैं। 329 लेवल का है भाई, बहुत ज़्यादा लेवल हो चुका है इसका। बट यार मैक्स लेवल का वो 270 की फीमेल मिली थी ना यार, वो भी अगर मिल जाती ना तो भाई मज़ा आ जाता भाई। बट उसके बाद में वो डीस्पॉन हो गई या फिर भाई पता नहीं कहाँ चली गई, मेरे को नहीं मिली। ये भी भाई बहुत बार जो है टाइडी सेव करने के बाद ही मिला है मेरे को एक मेल Quetzal। और ये जो भी चीज़ें हैं भाई इनको वापस से यहाँ पे रख लेते हैं अपनी अपनी जगह पे।
भाई मैंने भाई उसको मारने के लिए जो मशक्क़त की थी ना भाई, मैं तो खुद तीन से चार बार मर गया था भाई उसको मारने में हमारे इस क्विटजल को। तो भाई वो बहुत ज़्यादा दिक्कत देता है यार ऐसे। और यहाँ पे एक सेकंड रुको, इसको यहाँ पे लगाना है, ये लो, ये और ये यहाँ पे भाई सारी चीज़ें जो है ऑर्डर में रखनी पड़ेगी अब मेरे को। और हम क्या लेने आए थे भाई, क्विटजल का सैडल, जो कि हमें मिल जाएगा यहाँ पे। ये तो नहीं है भाई, ये हाँ ये रहा भाई क्विटजल का सैडल। क्विटजल का प्लेटफॉर्म सैडल शायद से मेरे को भाई फार्म करना पड़ेगा हमारे स्ट्रॉन्ग केव के रेड ड्रॉप से। रेड ड्रॉप में आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाती है भाई, स्ट्रॉन्ग केव के रेड ड्रॉप में आपको बहुत सी चीज़ें मिलती है। असेंडेंट की सारी सैडल्स मिल जाएगी भाई, जितनी आपको चाहिए उतनी। और शायद से भाई ये क्विजल <laughs> इस वाले गेट में से तो नहीं आ पाएगा बाहर, तो इसको बाहर निकालने के लिए कुछ और जो है जुगाड़ लगाना पड़ेगा। और इसको एक्यूब करते हैं एक बार, एक बार ट्राई करता हूँ भाई, ये यहाँ से अगर बाहर निकल जाता है तो ठीक है। और ये मेरे को लग ही रहा था ना भाई, बहुत ज़्यादा बड़ा है भाई क्विजल। एक सेकेंड भाई, इसको भाई हमें टेलीपोर्ट करवाना पड़ेगा बेस के अंदर ही। तो यहाँ से भाई इसको गेट को करते हैं क्लोज़ और यहाँ पे से चलते हैं भाई बेस के यहाँ पे और जो है इसको टेलीपोर्ट करवा लेते हैं यहाँ पे। आजा भाई, कहाँ? ओके भाई मैं गलत जा रहा हूँ। ये देखो भाई यार ट्वेंटी थ्री हो चुके हैं, बहुत सारे अर्जेंट हमारे पास हो चुके हैं। हमारी लिमिट जो है भाई फोर्टी की है, इसलिए भाई मेरे को बहुत सारे जो है अर्जेंट को किल करना पड़ता है। बट जो है काम के होते हैं उनको मैं रख लेता हूँ। और ये वांट्स टू विसल, इसको भाई विसल देते हैं। आजा भाई, इसका इम्प्रिंट भी करता रहता हूँ भाई मैं, जो है इम्प्रिंट थोड़ा थोड़ा करता रहता हूँ इनको, जिससे कि भाई इम्प्रिंट भी होते रहेंगे आराम आराम से। और जो कि हम फाइनली निकालेंगे एक fully mutated colour griffin, griffin क्या भाई हमारा आरजी, तो उसको करेंगे भाई हम जो है पूरा म्यूटेंट और उसको जो है पूरा ये जो है इम्प्रिंट भी करके रखेंगे। बट ये भाई इसका इम्प्रिंट क्यों नहीं हो रहा यार, एक सेकंड रुको। अबे यार इसको तो स्टेगो का केबल चाहिए भाई, हट <laughs> भाई मैं देख रहा हूँ भाई ये इम्प्रिंट क्यों नहीं हो रहा यार, मैं इतना इधर उधर से भगा रहा हूँ। इसको चाहिए भाई टैप और इसको चाहिए पैरासोरस का केबल, बट मेरे को लगा भाई इसको जो है <laughs> भाई इधर उधर भगाना है। ओके चलो छोड़ो भाई, हमारा क्विजल अभी तक कैसे नहीं आया यार। क्विजल भैया, क्विजल भैया कहाँ रह गए? आ गए भाई आ गए। कहाँ पे आए हैं? वो ये रहा, ये देखो भाई, ये देखो भाई साहब भाई, बट इसका कलर ग्रीन है जो कि बहुत गंदा है यार। मैं इसको भाई कलर करने वाला हूँ, मेरे को अच्छा नहीं लगता भाई ग्रीन कलर बिल्कुल भी। बट ये देखो भाई साहब यहाँ पे क्या ही बढ़िया लग रहा है यार, ये देखो। और भाई मैं जो है क्विजल भी जो है बहुत कम टेम करता हूँ मेरी सीरीज़ में, क्योंकि यार क्विजल टेम करना हार्ड होता है, बट इनको किल करके इनका आ, ये जो है इम्प्लांट लेने के बाद में जो है बहुत ज़्यादा इजी हो जाता है। और ये देखो भाई हमारे दो कलर म्यूटेशंस यहाँ पे बैठे हुए हैं, इसको भाई यहाँ पे रख देता हूँ मैं, और इसका भी जो है कलर म्यूटेशन निकालने का ट्राई करेंगे अगर आप लोग जो है सपोर्ट करते हो तो, वरना यार मैं जो है कलर म्यूटेशन नहीं निकालूंगा इन सब के, बहुत ज़्यादा टाइम लगता है यार।
पिछली वीडियो से देखा होगा आपने, पिछली वीडियो में जो है हमारा फर्स्ट colour mutation निकला था जो कि बहुत बेकार था, बट वो जो है चेंज नहीं हो रहा था, उसके लिए भी ट्रिक है। अगर आप सेव रिस्टोर भी करते हो ना एक निकालने के बाद में, तो भी वो जो है म्यूटेशन नहीं निकलता है। उसके लिए अलग ट्रिक होती है भाई, तो वो मैं आपको बता दूंगा नेक्स्ट वीडियो में जब हमारी colour mutation की वीडियो आएगी। तब तक के लिए भाई हमें जो है वेट करना पड़ेगा, मतलब आपको वेट करना पड़ेगा। मैं तो भाई और म्यूटेशंस निकालने वाला हूँ। अभी देखो ब्लू जो है हमें बॉडी पे मिला है, आपको ये जो है दिखा देता हूँ यहाँ पे क्या क्या मिला है हमें। ब्लू कलर इसका बॉडी पर है और हमें भाई तीनों मिल चुके हैं, मतलब हेड पे हमें मिला है लाइम ग्रीन जो कि वो उधर है, ये रहा भाई। और हमें भाई फेदर्स पे मिला है रेड कलर, पूरा भाई ब्लडी रेड है। ओके, तो यहाँ पे इसका लेवल अप आया हुआ है जो कि मैं भाई हमेशा डालता हूँ इनके भाई स्पीड में। वेट वगैरह इनका बढ़िया होता है, स्टेमिना भी बढ़िया होता है, बस इस, इनकी स्पीड बहुत ज़्यादा स्लो होती है, तो इनकी स्पीड में जो है मैं डालता रहता हूँ। और अभी देखो हमने जो है सारे काम कर लिए, हमारा Quetzal टेम हो चुका है और ये भाई हमने दिखा दिए हैं। तो आज के इस वाले एपिसोड को जो है यहीं पे ही एंड करते हैं। मिलता हूँ यार आपसे नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.